sushant singh rajput ने एक बार एक इवेंट में बात कही थी कि नेपोटिज्म से तब तक दिक्कत नहीं है जब तक जानबूझकर जो डिजर्व करता है उसको आगे आने से रोका ना जाए। लेकिन अगर कोई डिजर्व करता है और उसको सिर्फ और सिर्फ इसलिए काम नहीं दिया जाता है क्योंकि वहां पर आप अपनी फैमिली के किसी बंदे को डालना चाहते हैं, तो वहां नेपोटिज्म बहुत गलत है। kangana ranaut करण जौहर के शो में जब से गई है तब से वो नेपोटिज्म के खिलाफ लड़ाई कर रही है। और अब बॉलीवुड की एक एक्ट्रेस ने खुलासा किया है कि कैसे जिस फिल्म के लिए वो अपनी Dates दे चुकी थी, वो फाइनल हो चुकी थी, उस फिल्म में ना सिर्फ उन्हें रिप्लेस कर दिया गया बल्कि इस बारे में खबर उन्हें प्रोड्यूसर से नहीं बल्कि मीडिया से मिली थी। ये बात कही है एक्ट्रेस तापसी पन्नू ने। नो डाउट तापसी पन्नू अभी इंडस्ट्री में अच्छा काम कर रही है। साउथ से वो बॉलीवुड में आई और जिस तरीके से वो फिल्में कर रही है उनका फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उनके साथ ये सब नहीं हुआ हो। उन्होंने भी अपनी आंखों के सामने अपनी फिल्म को हाथों से जाते हुए देखा है और उसी फिल्म में किसी स्टार किड को उन्हें रिप्लेस करते हुए भी देखा है। तापसी पन्नू ने एक इंटरव्यू में बताया कि एक फिल्म के लिए उन्होंने Dates दे दी थी। मीडिया से उन्हें पता चलता है कि जिस फिल्म के लिए उन्होंने Dates दे दी है उस फिल्म में उन्हें रिप्लेस कर दिया गया है। तापसी पन्नू को प्रोड्यूसर्स की तरफ से कोई कॉल ही नहीं आया, जिसके बाद तापसी पन्नू जो कि एक बोल्ड एक्ट्रेस है वो अपनी बात बोलती है, तो उन्होंने भी इंटरव्यूज में और मीडिया में बोलना शुरू कर दिया कि उन्हें तो बताया ही नहीं गया। जब तापसी पन्नू ये मीडिया में बोलने लगी तो फिर प्रोड्यूसर्स ने तापसी पन्नू को बुलाया और उन्होंने बुलाया इसलिए नहीं कि तापसी पन्नू से ये कहे कि आप मीडिया में क्यों बोल रही हैं या फिर तापसी पन्नू को बताए रीजन कि उन्हें रिप्लेस क्यों किया गया है। बस प्रोड्यूसर ने उन्हें बुलाकर उनसे माफी मांग ली। इनफैक्ट तापसी ने कहा कि माफ़ी मांगने के दौरान उस प्रोड्यूसर को इतना भी नहीं लगा कि वो मुझे रीज़न बताए कि मुझे हटाया क्यों गया। वो प्रोड्यूसर रीज़न बताने से ना सिर्फ झिझक रहा था बल्कि वो इस टॉपिक पर बात ही नहीं करना चाहता था। आपको बता दें कि इससे पहले तापसी पन्नू एक इंटरव्यू के दौरान खुलासा कर चुकी है कि 2019 में फिल्म आई थी पति पत्नी और वो, और इस फिल्म में पहले तापसी पन्नू को कास्ट किया गया था, लेकिन एंड मोमेंट पर तापसी को हटाकर इस फिल्म में चंकी पांडे की बेटी अनन्या पांडे को कास्ट कर दिया गया। और तब तापसी पन्नू ने ये बात अपने इंटरव्यू में भी कही और उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि मैंने अपनी एक फिल्म को एक स्टार किड के लिए सेक्रीफाइस की। वहीं तापसी के इस बयान के बाद टी सीरीज की तरफ से एक बयान जारी किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि तापसी से इस फिल्म को लेकर बात जरूर की थी, लेकिन कभी भी तापसी को फिल्म के लिए कंफर्म नहीं किया गया था। ये नई बात नहीं है जब एक आउटसाइडर को एक इनसाइडर के कारण एक फिल्म सेक्रीफाइस करनी पड़ी है, भले ही वो उस इनसाइडर से बड़ा टैलेंटेड हो और ज़्यादा एक्सपीरियंस हो, लेकिन उसके बावजूद ये इंडस्ट्री जब नेपोटिज्म करने पे आती है तो फिर ना एक्सपीरियंस देखती है और ना ही सामने वाले के इमोशंस। यही कारण है कि कुछ लोग हैं kangana ranaut जैसे जो अब इस नेपोटिज्म को ख़त्म करने पर तुले हैं और इसी कारण इंडस्ट्री के कई लोगों को kangana ranaut से भी प्रॉब्लम होने लगी है।